नमस्कार, आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी और वक्त है राजधर्म का। आज बात करूंगी मोदी के अनस्टॉपेबल मिशन की। कैसे मोदी बिना रुके बिना थके मिशन पर लगे रहते हैं। प्रधानमंत्री जब ये बोलते हैं कि पूरे देश में एक ही गूंज सुनाई दे रही है, अब की बार 400 पार, तो ये 400 पार कैसे होता है? मोदी के सामने विपक्ष क्यों बौना साबित पड़ जाता है? मोदी के किस स्टाइल को एंटी मोदी मोर्चा कॉम्पीट कर ही नहीं पाता? प्रधानमंत्री मोदी 400 पार की बात हवा हवाई नहीं कह रहे हैं, बल्कि उन्होंने इसके लिए फुल प्रूफ प्लानिंग तैयार की है। 24 घंटे में 20 घंटे काम कर रहे हैं। कैसे, वो इन तीन तस्वीरों से आप समझिए। नरेंद्र मोदी जो 73 साल के हो चुके हैं, लेकिन उनकी एनर्जी 40 साल वाले युवा नेता को भी मात देने वाली है। देखिए कैसे प्रधानमंत्री रात साढ़े दस बजे सीईसी की मीटिंग शुरू करते हैं तो सुबह साढ़े तीन बजे तक बिना ब्रेक के मंथन करते हैं। इसका मतलब ये कि वो सुबह करीब 4 बजे अपने घर पहुंचे होंगे और फिर सुबह उठकर वो अपने अगले मिशन पर, अगले पड़ाव पर निकल गए। दोपहर 12 बजे से वो झारखंड के धनबाद में थे। करीब 3 घंटे तक धनबाद से झारखंड की 6 सीटों के लिए एजेंडा सेट कर दिया। अब प्रधानमंत्री मोदी बंगाल में हैं, दीदी के गढ़ में पहुंच चुके हैं। यानी मोदी ना थकते हैं, ना रुकते हैं, ना झुकते हैं।
चूल्हा जलता रहना चाहिए कि नहीं? आप मुझे बताइए, गरीब का बच्चा पेट भरने के बाद ही सोना चाहिए कि नहीं सोना चाहिए? क्या गरीब की सेवा मोदी को करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए? ये इंडी गठबंधन वाले कितना ही दबाव बन ले बना ले, लेकिन ये मोदी न झुकने वाला है न हटने वाला है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पश्चिम बंगाल के आरामबाग पहुंच चुके हैं। आरामबाग से किसकी नींद हराम होने वाली है और मोदी के बंगाल और बिहार पहुंचने से पहले कल शाहजहां शेख की गिरफ्तारी हो गई। आज टीएमसी नेता कुणाल घोष ने अपनी बायो से पार्टी का नाम हटा लिया तो बिहार में एक और आरजेडी विधायक भरत बिंद ने एनडीए ज्वाइन कर ली। आपको एक एक डिटेल बताऊंगी, लेकिन आज उन्होंने धनबाद से कैसे इंडिया अलायंस को आड़े हाथों लिया, आप खुद सुनिए।
यहां जेएमएम और कांग्रेस की परिवारवादी, भ्रष्टाचारी और तुष्टीकरण वाली सरकार बनी है, तब से स्थितियां बहुत बिगड़ी है। जेएमएम का मतलब हो गया है जम करके खाओ।
झारखंड में रंगदारी बढ़ती ही जा रही है। तुष्टीकरण के चलते घुसपैठ बढ़ती जा रही है और यहां जेएमएम कांग्रेस के नेताओं का एक ही काम रह गया है, अपनी तिजोरियां भरने का। इन लोगों ने झारखंड की जनता को लूटकर, आपको लूटकर, आपके पसीने की कमाई को लूटकर अपने लिए बेनामी संपत्तियों के पहाड़ बना लिए हैं। आपने देखी है ना यहां किस तरह नोटों की गड्डियां निकल रही हैं। मैंने तो अपनी आंखों से कभी नोटों के ऐसे ढेर देखे ही नहीं है। पहली बार टीवी पे देखा, क्या झारखंड कमाल कर रहा है। कोयले के ढेर तो देखे थे, नोटों के ढेर देख रहे हैं।
अब जरा इस व्यक्ति की एनर्जी देखिए। कल रात से लेकर आज सुबह चार बजे तक जो व्यक्ति काम कर रहा था वो पूरी एनर्जी के साथ बारह बजे झारखंड में जनसभा को संबोधित भी कर रहा था। झारखंड पहुंचने से पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मिशन 400 पार के लिए पूरी रणनीति तैयार कर ली है। करीब छह घंटे तक मैराथन मीटिंग की, डेढ़ सौ से ज्यादा सीटों पर उम्मीदवारों के नाम पर मंथन किया, किसे रिपीट करना है, किसे ओमिट करना है, ये सब तय करके वो बंगाल पहुंचे हैं। बंगाल की गाड़ी में किसको टिकट दिया जाएगा और किसका टिकट काट दिया जाएगा, ये सब कुछ तय हो चुका है। आपको सारी अपडेट दूंगी, लेकिन सबसे पहले बात होगी देश की राजधानी दिल्ली की। नरेंद्र मोदी पहले ही ये कह चुके हैं कि इस बार वो हैट्रिक लगाने वाले हैं और इसके लिए दिल्ली में इस बार भी 100% स्ट्राइक रेट चाहिए। तो अब 100% स्ट्राइक रेट के लिए किस तरीके से तैयारी की जा रही है वो आपको बताती हूं। इसके लिए दिल्ली की सात लोकसभा सीटों पर मंथन किया गया। दिल्ली की सात सीटों में से तीन सीट पर बड़े चेहरों को रिटेन किया गया। इनमें से नॉर्थ ईस्ट दिल्ली से मनोज तिवारी हैं। आप जानते हैं वो उस क्षेत्र से चुनाव लड़ते हैं जहां पे पूर्वांचलियों की संख्या सबसे ज्यादा है। साउथ दिल्ली से रमेश बिधूड़ी चुनाव लड़ने वाले हैं और पश्चिमी दिल्ली से, वेस्ट दिल्ली से प्रवेश वर्मा का नाम इस संभावित सूची में शामिल है। इस बार मोदी किसी भी हाल में रिस्क लेने के मूड में नहीं है। उन्होंने चार सीटों पर उम्मीदवार बदलने का फैसला लिया है क्योंकि टारगेट 100% स्ट्राइक रेट को रिपीट करने का है। माना यह जा रहा है कि जिन सांसदों का टिकट इस बार कटेगा उसमें पूर्वी दिल्ली के सांसद गौतम गंभीर का नाम है, नई दिल्ली से मीनाक्षी लेखी हैं, उत्तर पश्चिम दिल्ली से हंसराज हंस और चांदनी चौक से हर्षवर्धन, जो कि पूर्व कैबिनेट मंत्री भी रहे हैं, डॉक्टर हर्षवर्धन का भी नाम इस लिस्ट में नहीं है। कहा यह जा रहा है कि हंसराज हंस को पंजाब में शिफ्ट किया जा सकता है, इसलिए इस बार दिल्ली में उन्हें टिकट नहीं दिया जाएगा। हंसराज हंस के एक तरफ जहां पश्चिमी दिल्ली के बजाय पंजाब से चुनाव लड़ने की जानकारी आ रही है, इसका मतलब ये कि दिल्ली की इन चार सीटों पर बीजेपी नए चेहरों को मौका दे सकती है और इसके पीछे मोदी का मिशन 400 है। क्यों मोदी का मिशन 400 है, पहले उस बयान को आप सुनिए।
आपका यही जोश, यही उत्साह, जिसके कारण देश में एक ही गूंज है। मैं भी आ रहा था तो वो गूंज यहां पर भी सुनाई देती है और वो गूंज है अब की बार 400 पार, अब की बार, अब की बार, अब की बार। और साथियों, ये 400 पार का नारा ऐसे ही नहीं लग रहा है, ये तभी लग रहा है जब मोदी की गारंटी पर देश भरोसा कर रहा है।
मोदी 400 की गारंटी देना चाहते हैं और 400 की गारंटी कोई हवा हवाई नहीं है। इसके लिए दिल्ली में उन्हें अपना पुराना स्ट्राइक रेट दोहराना होगा, सात में से सात लोकसभा सीटों को लेकर आना होगा और इस बार दिल्ली में मुकाबला त्रिकोणीय भी नहीं होगा। इस बार आमने सामने की टक्कर है, एक तरफ बीजेपी है तो दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का गठबंधन है। आपको बता दें, पिछली बार जब भारतीय जनता पार्टी ने अकेले इन दोनों पार्टी से टक्कर ली थी, उस वक्त बीजेपी का वोट शेयर तकरीबन 60 के आसपास का था। देखिए, छप्पन दशमलव पांच छह प्रतिशत का स्ट्राइक रेट था। आम आदमी पार्टी इतना वोट शेयर था, आम आदमी पार्टी 18 प्रतिशत तो कांग्रेस पार्टी बाईस दशमलव इक्यावन प्रतिशत वोट लेकर आई थी। अब इस बार स्थिति बदल चुकी है, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस साथ आ चुकी है, इसलिए बीजेपी को अपना स्ट्राइक रेट और मजबूत करना होगा। आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के इस जोड़ को अगर आप देख लें, जो कि बीजेपी से 15.94 परसेंट, तकरीबन आप 16 प्रतिशत कह लें कि इतना कम है, इस मार्जिन को और बढ़ाना होगा। बीजेपी को 100 परसेंट जीत के लिए। बात अगर पुरानी दिल्ली की करें, मतलब चांदनी चौक की, जिस इलाके में लाल किले से लेकर गुरुद्वारा हरगोविंद साहिब तक सब कुछ है। चांदनी चौक का मार्केट दुनिया भर में मशहूर है, चाहे वहां के पराठे हों, जलेबी हों, सब चटकारे लेने के लिए आते हैं। और राजनीति के चटकारे भी इसी चांदनी चौक में जरूर लगते आए हैं, क्योंकि पिछली दो बार से डॉक्टर हर्षवर्धन यहां से चुनाव जीतते आए हैं। इस बार उनका टिकट क्यों कट गया, इसे समझने के लिए आपको पिछले साल का डेटा समझना होगा। वो डेटा अब आप देखिए। चांदनी चौक सीट पर बीजेपी को पिछली बार तिरपन दशमलव दो प्रतिशत वोट आया था, वहीं आम आदमी पार्टी को चौदह दशमलव आठ प्रतिशत वोट था। कांग्रेस पार्टी दूसरे नंबर पर रही थी, उनतीस दशमलव आठ प्रतिशत वोट था। अगर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के वोट बैंक को जोड़ दिया जाता है तो यही प्रतिशत 37.6 परसेंट पर आ जाता है, जो कि बीजेपी के वोट शेयर से तकरीबन 16 फीसद कम है। यहां पर आपको बता दें, इंडी अलायंस में ये सीट कांग्रेस के खाते में आई है, क्योंकि आप देखिए तो पिछली मर्तबा चुनाव में कांग्रेस का ही वोट शेयर बेहतर रहा था। यहां पर कांग्रेस पहले जीत चुकी है। ऐसे में बीजेपी ने यहां के लिए अपनी स्ट्रैटेजी चेंज करने का मूड दिखाया है। डॉक्टर हर्षवर्धन की जगह इस बार कोई दूसरा उम्मीदवार चांदनी चौक से मैदान में उतारा जाएगा। <clears throat> अब बात पूर्वी दिल्ली की भी करते हैं, जो इस बार इंडिया अलायंस की समझौते में आम आदमी पार्टी के खाते में गई है और उसमें यहां उम्मीदवार भी उतारा गया है। इस सीट से क्रिकेटर गौतम गंभीर सांसद हैं। कहा यह जा रहा है कि इस बार पार्टी इन्हें रिपीट करने के मूड में नहीं है। 2019 के वोट प्रतिशत के आंकड़े को अगर आप गौर से देखें तो बीजेपी को पिछली बार सबसे ज्यादा पचपन दशमलव छह प्रतिशत वोट इसी सीट पर मिले थे, जबकि आम आदमी पार्टी को सत्रह दशमलव पांच प्रतिशत। यहां भी कांग्रेस पार्टी दूसरे नंबर पर रही थी, चौबीस दशमलव तीन प्रतिशत वोट मिला था। अब अगर इस वोट को जोड़ दिया जाता है, कांग्रेस और आपके वोट प्रतिशत को कोलैबोरेट करें तो आंकड़ा इकतालीस दशमलव आठ प्रतिशत का बनता है, यानी कि लड़ाई कांटे की यहां पर हो जाती है अगर ये दोनों पार्टी से एकजुट हो जाती है। इसीलिए बीजेपी इस मार्जिन को और बढ़ाना चाहती है, जीत का मार्जिन और बड़ा करना चाहती है और इसलिए कहा यह जा रहा है कि इस बार कैंडिडेट चेंज किया जा सकता है। बात नॉर्थ वेस्ट दिल्ली की भी कर लेते हैं, जहां 2019 में पार्टी के टिकट पर हंस राज हंस जीत कर आए थे, लेकिन इस बार बीजेपी चूंकि इन्हें पंजाब भेजने के मूड में दिखाई दे रही है, इस बार पार्टी यहां से किसी नए उम्मीदवार को मैदान में उतार सकती है। पिछले चुनाव में बीजेपी को यहां साठ प्रतिशत से ज्यादा वोट मिले थे, जबकि आम आदमी पार्टी को यहां इक्कीस दशमलव दो फीसद वोट मिले थे। कांग्रेस पार्टी की बात की जाए तो यहां पर इक्कीस दशमलव सत्रह प्रतिशत वोट मिले थे। इस बार अगर दोनों एक साथ चुनाव चूंकि लड़ रहे हैं, अलायंस हो चुका है, तो इनके वोट प्रतिशत को आप जोड़ लें तो अड़तीस दशमलव दो होता है, यानी कि बीजेपी से बाईस पॉइंट सेवन परसेंट कम होता है। यहां से भी बदलाव मुमकिन है, दिखाई दे रहा है। बात नई दिल्ली सीट की भी कर ले, यहां का वोट प्रतिशत आप जान ले। सीट से बीजेपी की मीनाक्षी लेखी सांसद है, लेकिन देर रात हुई सीसी की बैठक में उनका पत्ता कट गया।
हमारे पॉलिटिकल एडिटर देवेंद्र पराशर के मुताबिक ये भी सीट ऐसी है जहां पर बदलाव होना संभव नजर आ रहा है। पिछले चुनाव के वोट शेयर की बात करें तो बीजेपी को इस सीट पर चौवन दशमलव सतहत्तर, तकरीबन आप पचपन प्रतिशत मानकर चले, इतना वोट मिला। आम आदमी पार्टी को इसी सीट पर कांग्रेस से कम वोट मिला था। कांग्रेस यहां भी दूसरे नंबर की पार्टी रही, छब्बीस दशमलव नाइन वन परसेंट यहां पर वोट मिला। अब इन दोनों को आप जोड़ लें तो तैंतालीस दशमलव चौबीस प्रतिशत का ये जो आंकड़ा बनता है, ये बीजेपी से अगर मार्जिन में देखें तो ग्यारह दशमलव तिरपन प्रतिशत रहता है, इतना कम रहता है। इस सीट पर बीजेपी का ग्राफ ज्यादा है, लेकिन पार्टी इसके बाद भी कोई रिस्क नहीं लेना चाहती, इसलिए यहां भी कैंडिडेट चेंज किया जा सकता है।